एक बार एक बहुत बड़ा बिजनसमेन एक छोटे से गाउं में जाता है उसका प्लान होता है कि उस गाउं में एक फैक्टरी लगानी है वो एक ऐसी जगे तक पहुच जाता है जहां पर उसके सामने नदी होती है और उसके सामने गाउं होता है अब उसके पास में दो आप्शन्स होते हैं एक के वो सड़क के रास्ते से घूम करके उस गाउं तक पहुचे जिसमें करीब करीब आठ घंटे लगीगी क्योंकि डिरेक कोई रास्ता नहीं है वहां तक पहुचने का दूसरा के सिरफ 20 मिनिट में एक नाव में बैठ करके उस नदी को पार करके उस गाउं तर पहुच जाए तो अपना टाइम बचाने के लिए उसने उस नाव में बैठने का डिसीजन लिया नाव महती छोटी सी थी जिसमें एक तरफ एक आदमी बैठा था जो कि नाव चला रहा था और दूसरी तरफ ये बिजनसमें बैठा हुआ है तो नाव में बैठने के थोड़ी देर बाद उस बिजनसमें ने उस नाव वाले से पूच आ तुझे पता है तुरी नाव में कौन बैठा है तो नाव वाले ने बड़े भोलेपन से कहा हाथ जोड़कर गे नहीं साब मुझे नहीं पता आप कौन है तो बिजनस्मेन बोला अरे तु अखवार नहीं पढ़ता है क्या हर दूसरे दिन मेरी फोटो आती है अखवार में तो नाववाला बोला अरे साब मुझे कहां पढ़ना लिखना आता है मैं बहुत छोटा सा था जब मेरे पिताजी गुजर गए थे तो अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए मैं बचपन से ही काम में लग गया और तभी मेरा स्कूल छूट गया ये सुन करके उस बिजनस्मेन ने उसका मजाख उड़ाते हूँ इसको कहा तुझे पढ़ना लिखना तक नहीं आता है ऐसी जिंदगी का क्या फाइदा ये सुन करके उस नाओ वाले को बुरा तो लगा लेकिन उसके कुछ नहीं का थोड़ी देर बाद वो बिजनस्मेन उस नाओ वाले से बोला अभी कुछी दिन बाद ये जो सामने तू जमीन देख रहा है यहाँ पर मेरी एक बहुत बड़ी फैक्टरी होगी जहां पर हमारे ब्रैंड की मिल्र वाटर की बॉटल्स बनेगी उस नाओ वाले को बात समय नहीं आई उसने का क्या बनेगा साथ तो बिजनस्मेन थोड़ा सा इरिटेट हो करके बोला कि हमारे यहाँ पर पानी की बोतले बनेगी जो तरह गाओं में नहीं बिखेगी लेकि शहरों में बहुत बिखती है अरे कभी तु शहर गया होगा तो तुने देखी होगी पानी की बोतले रखी होती है दुकानों पर फिर ओ नाओ वाला बोला अरे साब मुझे कैसे पता होगा मैं तु कभी इस गाओं से बाहर गया ही नहीं फिर ओ बिजनसमेन उसके पर हसते वे बोला तु कभी इस गाओं से बाहर तक नहीं गया तुझे पता ही नहीं की शहर क्या होता है अरे ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा उसकी ये बात सुन करके कि उस नाव वाले को सच में लगने लगा कि मेरी जिंदगी शायद किसी काम की नहीं है। अपनी इस सोच की वज़े से उसका नाव से ध्यान हटा और तब ही नाव की टक्कर हो गई एक बड़े से पक्तर से। जिसकी वज़े से नाव में पानी भरने लगा और नाव दूगने लगी। उस जगे पर पानी बहुत ही गहरा था और किनारा दूर था। नाव वाले को समझ आगे कि अब इस नाव को बचाने का कोई तरीका नहीं है। और वो अपनी जान बचाने के लिए नदी में चलांग मार नहीं वाला था। तब ही उसनों उस बिजनसमेंट से पूछा। साहब आपको तैरना तो आता है ना। तो बिजनसमेंट घपरा करके बोला ऐसा क्यों पूछ रहे हूं। मुझे तैरना नहीं आता है। साहब आप घपराओ नहीं। मुझे सिर्फ तैरना नहीं आता है। मुझे डूपते हो लोगों को बचाना भी आता है। आप मुझे कसके पकड़ लो, मैं आपको कुछ नहीं होने दो। और फिर उस नाओ वाले ने ना सिर्फ अपनी, बलकि उस बिजनसमें की भी जान बचाई है। तो इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख ले सकते हैं। कि हमें जिन्दगी में कभी भी किसी कभी मजाक नहीं उडाना चाहिए या उसको अपने से कम नहीं समझना चाहिए। क्योंकि हमें नहीं पता कि हमें कभ, कहा, कैसे, किस की जुरत पड़ जाए।